नमस्कार, राजस्थान मौसम समाचार में आपका स्वागत है। आइए जानते हैं आगामी 24 घंटों के दौरान राजस्थान के क्षेत्र में कैसा रहेगा मौसम, किन जिलों में मूसलाधार बारिश की गतिविधियां होने की संभावनाएं बन रही हैं। इसके साथ ही बताएंगे आपके जिले के बारे में भी सही और सटीक जानकारी। तो आप सभी साथियों से विनती रहे कि वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। आगामी चौबीस घंटों के दौरान राजस्थान के कई सारे जिलों में मूसलाधार बारिश की गतिविधियां होने की संभावनाएं बन रही हैं, उनके बारे में भी सटीकता के साथ में जानकारी इसी वीडियो में दी जाएगी। तो आपसे निवेदन रहेगा वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले बात करते हैं मौसमी सिस्टमों की। जैसे कि उम्मीद भी थी कि मानसूनी ट्रफ लाइन दक्षिणायन होगी और बिल्कुल उसी अनुसार वर्तमान में जो मानसूनी ट्रफ लाइन है राजस्थान के लगभग उत्तर और उत्तर पूर्वी भागों से होते हुए बंगाल की खाड़ी तक जारी है, जहाँ पे छत्तीसगढ़ के कोरबा और कुछ रायपुर के आसपास के क्षेत्र हैं, यहाँ पे एक निम्न दबाव का क्षेत्र बना हुआ है, यही से होकर बंगाल की खाड़ी तक जारी है। साथियों, निम्न दबाव का क्षेत्र है वो बीते 12 घंटों के अंदर तेजी से आगे बढ़ा है और लगभग छत्तीसगढ़ के रायपुर और इसके आसपास के क्षेत्रों के आसपास में पहुंच चुका है और अगले 12 से लेकर 24 घंटों के दौरान ये महाराष्ट्र के नागपुर और इसके आसपास के क्षेत्रों तक पहुंचने की इसकी संभावनाएं बन रही है। फिर उसके बाद में ये उत्तर की ओर आगे बढ़ेगा और फिर उत्तर प्रदेश और राजस्थान के जो मिले जुले क्षेत्र हैं, यानी राजस्थान के धौलपुर और इसके आसपास के क्षेत्रों से होते हुए फिर से रिकर्व करने की इसकी संभावनाएं बन रही है। वही एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र राजस्थान के लगभग उत्तर और उत्तर पूर्वी क्षेत्रों के आसपास में बना हुआ है, यानी सीकर झुंझुनू के आसपास के क्षेत्रों के ऊपर बना हुआ है। वही एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र पाकिस्तान के लगभग दक्षिणी भागों के आसपास में बना हुआ है। जैसे कि कल सुबह वाले अपडेट में भी आपको मैंने बताया था कि आज दोपहर के बाद में राजस्थान के लगभग मध्यवर्ती भागों के आसपास में एक मजबूत चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बनने जा रहा है, यानी माइक्रोक्लाइमेटिक स्थिति बनने जा रही है और उस कारण से राजस्थान के कई सारे जिलों में मूसलाधार बारिश की गतिविधियां होने की संभावनाएं कल मैंने बताई थी। तो बिल्कुल वैसे ही संभावनाएं आज दोपहर के बाद में और शाम के समय बन रही हैं, जिसमें जोधपुर से लेकर कुछ नागौर और अजमेर के आसपास के क्षेत्र हैं, यहाँ पे एक मजबूत चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बनेगा, यानी माइक्रोक्लाइमेटिक स्थिति के कारण यहाँ पे एक चक्रवाती हवाओं के क्षेत्र के साथ ही यहाँ पे आसपास के क्षेत्रों में अच्छी खासी बारिश की गतिविधियां आज दोपहर के बाद में होने की संभावनाएं बन रही हैं। और इसी समय मानसूनी ट्रफ लाइन भी थोड़ी दक्षिणायन होगी और लगभग राजस्थान के मध्यवर्ती भागों से होते हुए बंगाल की खाड़ी तक जाएगी, जिसमें जैसलमेर के लगभग उत्तर और उत्तर पूर्वी क्षेत्रों से होते हुए फलोदी जोधपुर के क्षेत्रों से होते हुए कुछ पाली के उत्तर और उत्तर पूर्वी क्षेत्रों से होते हुए मध्य प्रदेश के भाग और फिर यहाँ से महाराष्ट्र के भागों से होते हुए निम्न दबाव से होते हुए बंगाल की खाड़ी तक जाएगी। और उसी दौरान राजस्थान के जो पूर्वी क्षेत्र हैं, विशेष तौर पे उत्तर और उत्तर पूर्वी क्षेत्र, यहाँ पे पूर्वी हवाओं के साथ में झमाझम बारिश की गतिविधियां आज दोपहर के बाद में होने की संभावनाएं बन रही है। उनके बारे में भी आइए राजस्थान के मैप के थ्रू आपको विस्तार से बताते हैं।
सबसे पहले बात करते हैं बीकानेर संभाग की, जिसमें बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़ और चूरू। साथियों इन जिलों की बात करें तो इन जिलों में आज बादलों की आवाजाही के बीच में मौसम बने रहने की संभावनाएं बन रही हैं। वही कुछ हनुमानगढ़ से लेकर कुछ चूरू के क्षेत्र हैं, यहाँ पे आज दोपहर के बाद में खंड बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी। सुबह सुबह उत्तर और उत्तर पूर्वी जो क्षेत्र की जो हवाएं हैं वो भी देखने को मिलेगी। इसके साथ ही कुछ दक्षिणी और दक्षिणी पश्चिमी हवाओं का भी रुख यहाँ पे देखने को मिलेगा, लेकिन दोपहर के बाद में यहाँ पे हवाओं का रुख है वो बदल जाएगा और लगभग पूर्वी हवाओं के आवागमन के साथ में नए बादलों के निर्माण के साथ ये चूरू से लेकर हनुमानगढ़, कुछ गंगानगर और कुछ बीकानेर के उत्तर और उत्तर पूर्वी क्षेत्र है, यहाँ पे खंड बारिश की गतिविधियां आज शाम के समय होने की संभावनाएं बन रही हैं। झुंझुनू से लेकर सीकर, नागौर के जो क्षेत्र हैं, नीम का थाना के आसपास के क्षेत्र हैं, कुचामन से लेकर डीडवाना के आसपास के क्षेत्रों में भी खंड बारिश की गतिविधियां आगामी 24 घंटों के दौरान होने की संभावनाएं बन रही हैं। यहाँ पे अधिकतर स्थानों पर बादलों की आवाजाही के बीच में मौसम बना रहेगा, लेकिन दोपहर के बाद में झुंझुनू, सीकर के अधिकतर स्थानों पर बादलों की घनी आवाजाही के बीच में खंड बारिश की गतिविधियां होने की संभावनाएं बन रही हैं। जैसे कि पूर्वी राजस्थान में कल भी बारिश की गतिविधियां हुई थी, आज बढ़ता हुआ ग्राफ देखा जाएगा और धौलपुर से लेकर भरतपुर, करौली, दौसा, अलवर, जयपुर, राजधानी जयपुर के आसपास के क्षेत्र हैं, टोंक से लेकर सीकर, चूरू, झुंझुनू के क्षेत्र हैं, यहाँ पे भी खंड बारिश की गतिविधियां और कुछ क्षेत्रों पर बड़े दायरे की बारिश की गतिविधियां होने की संभावनाएं बन रही हैं, जिसमें डीग से लेकर भरतपुर के आसपास के क्षेत्र हैं, धौलपुर से लेकर बारी बयाना के आसपास के क्षेत्र हैं, श्री माधोपुर से लेकर कुछ दौसा के आसपास के क्षेत्र हैं, लालसोट से लेकर लेकर चाकसी, फागी फुलेरा के आसपास के क्षेत्र हैं, नवलगढ़ के आसपास के क्षेत्र हैं, दूदू से लेकर कुछ मालपुरा के आसपास के क्षेत्रों में भी अच्छी खासी खंड बारिश की गतिविधियां और कुछ क्षेत्रों पर बड़े दायरे की बारिश की गतिविधियां होने की संभावनाएं बन रही है। गंगापुर सिटी के आसपास के क्षेत्र हैं, यहाँ से लेकर केकड़ी, अजमेर, ब्यावर के आसपास के क्षेत्र हैं, मांडल से लेकर भीलवाड़ा, कोटा बूंदी, बारा, झालावाड़ के क्षेत्र हैं, चबड़ा से लेकर अंता के आसपास के क्षेत्र हैं, झालरा पाटन के आसपास के क्षेत्रों में भी आगामी 24 घंटों के दौरान मूसलाधार बारिश की गतिविधियां होने की संभावनाएं बन रही हैं। इक्का दुक्का स्थान पर भारी बारिश की गतिविधियां होने की भी संभावनाएं बन रही हैं। वही चित्तौड़गढ़ से लेकर प्रतापगढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, उदयपुर, राजसमंद, पाली के कुछ भाग और यहाँ से लेकर कुछ सिरोही तक के क्षेत्र हैं, यहाँ पे भी आगामी 24 घंटों के दौरान मूसलाधार बारिश की गतिविधियां होने की संभावनाएं बन रही है, जो कि खंड बारिश के रूप में रहेगी। यानी आज सुबह 8 बजे से लेकर कल सुबह 8 बजे के मध्य में यहाँ पे बारिश की गतिविधियां दर्ज होने की प्रबल संभावनाएं बन रही है। जालोर, सांचौर के जो क्षेत्र हैं, यहाँ पे भी कल सुबह सुबह बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी। सुबह से ही मौसम बदला बदला यहाँ पे नजर आएगा, बूंदाबांदी वाला दौर देखने को मिलेगा और कुछ बाड़मेर के दक्षिणी और दक्षिणी पश्चिमी क्षेत्र हैं, बालोतरा के कुछ क्षेत्र हैं, यहाँ पे भी सुबह सुबह कल बारिश की गतिविधियां होने की संभावनाएं बन रही हैं। फिलहाल आज मौसम यहाँ पे शुष्क रहने की संभावना रहेगी, लेकिन दोपहर के बाद में कुछ नए बादलों का निर्माण भी यहाँ पे होना संभव लग रहा है। जोधपुर के अधिकतर स्थानों पे आज बादलवाई में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी और यहाँ पे भी खंड बारिश की गतिविधियां आगामी 24 से लेकर 36 और 48 घंटों के दौरान होने की संभावनाएं बन रही है। जैसलमेर के लगभग उत्तर और उत्तर पूर्वी क्षेत्र जो कि बीकानेर से सटे हुए हैं, यहाँ पे भी कुछ क्षेत्रों पे सीमित दायरों में मौसम बनने की संभावनाएं बन रही हैं। बाकी अधिकतर स्थानों पे यहाँ पे मौसम साफ और शुष्क रहेगा। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।